नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel Alka hobby junction में। दोस्तों, बिरयानी किसे अच्छी नहीं लगती, और जब भी हम बिरयानी खाते तो ये सोचते इसके साथ कुछ ग्रेवी होती तो और भी मज़ा आता। तो आज मैं आपके साथ बिरयानी के साथ जो ग्रेवी खाते हैं ना, उसकी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। और ऐसा नहीं कि आप इसको बिरयानी के साथ ही खा सकते हो, इसको आप पराठों के साथ भी खा सकते हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं mirchi ka salan.
तो mirchikasalan बनाने के लिए लिया है मैंने एक बड़ा प्याज, जिसको मैंने रफली कट कर लिया। एक टमाटर लिए हैं, इसको भी मैंने रफली कट कर लिया था। और लगभग हाफ कटोरी मूंगफली ली है। और यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और प्याज लिया है। अदरक लहसुन को भी मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। लहसुन लगभग मैंने 4 से 5 गार्लिक लिए हैं। यहाँ पे मैंने तिल लिया है, सफ़ेद वाला तिल लिया है, जिसको मैंने 2 बड़े चम्मच लिए हैं। नारियल लिए सूखे हुए, जो मैंने रफली कट कर लिए हैं। और लिया है इमली का पल्प। इमली को मैंने थोड़ी देर भिगो कर रख दिया था पानी में, तो आप देख सकते हैं इमली का पानी लिया है लगभग 3 से 4 टेबल स्पून। और खसखस लिया है, जिसको हम लोग पोस्तो भी कहते हैं, ये मैंने 1 बिग टेबल स्पून लिया है। और लगभग 8 से 10 हरी mirchi ली है। तो सबसे पहले मैं हरी मिर्च को अच्छे से धो लेंगे। ये बड़ी वाली हरी मिर्च आती है ना, वही है। इसकी जो पीछे की डंठल होती है वो हमें नहीं काटनी है, बस इसका हमें चीरा लगा देना है बीच से। ये देख सकते हैं आप। इसी तरह से हम सारी mirchi को कट कर लेंगे। आप mirchi को स्लाइस में कट करें, पर उसे अलग नहीं करना है। तो हमने सारी mirchi अब कट कर ली है। अब है पैन में हम मूंगफली को रोस्ट करेंगे। इसमें हमें ऑयल नहीं डालना है अभी, इसको बस एकदम स्लो आंच पे रोस्ट करना है। आप चाहे तो भुनी हुई मूंगफली जो मार्केट से आती है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हम डाल देंगे कोकोनट जो हमने कट करके रखा था, और इसको भी थोड़ा सा भून देंगे। और मैंने डाला है तिल। इन सभी को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। पहले मैंने मूंगफली थोड़ी सी भून ली, उसके बाद तिल और कोकोनट डाला है। दोस्तों यहाँ पे आँच हमें बिल्कुल तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो हमारी जो चीज़ें हैं सारी जल जाएंगी। अब गैस को हम बंद करके इसमें खसखस डाल देंगे, क्योंकि हमारा तवा ऑलरेडी गर्म है तो हमें ज़्यादा देर इसे भूनना नहीं है। तो मैंने गैस बंद कर दी और खसखस को भी थोड़ा सा भून लेंगे। तो सारे मिक्सचर अच्छे से भून गए, हम इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और इसी पैन में थोड़ा सा ऑयल डालकर हम जो प्याज, अदरक और लहसुन है उसको भी रोस्ट कर लेंगे।
इसे हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि बाद में भी हम इसे फ्राई करेंगे। तो मैं इसे थोड़ा सा रोस्ट कर ले रही हूँ, लगभग 2 से 3 मिनट तेज़ आंच पे। और इसे भी उसी मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इन सबको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने पानी डाला है ताकि अच्छे से पिस जाए। तो ये देख सकते हैं हमारा पेस्ट तैयार हो गया मसाले के लिए। अब हम 4 टेबल स्पून ऑयल लेंगे और जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसमें हम mirchi को फ्राई करेंगे, जो mirchi हमने पहले से कट करके रखी थी। तो सारी mirchi को हम उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं क्योंकि mirchi हमारी सारी फ्राई हो चुकी है। और इसी तेल में हम थोड़ा सा लगभग 1 टीस्पून जीरा और 1 टीस्पून सरसों ऐड करेंगे। और मैंने लगभग 20 से 25 करी पत्ते का इस्तेमाल किया है। 1 टीस्पून हल्दी डालेंगे, 1 टीस्पून जीरा डालेंगे, 1 टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे और लगभग 1 टीस्पून गरम मसाला डालेंगे। और मैंने डाली है तीखे के लिए लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे हमने देगी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से आप लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी अपना पिसा हुआ जो पेस्ट हमने तैयार रखा था उसको ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक मैंने स्वाद अनुसार डाला है, लगभग 1 टीस्पून। और इसको हम बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इस्तेमाल करेंगे कटे हुए टमाटर का, जो हमने कट करके रखा था, क्योंकि ये जो रेड रेड दिखती है ना तो इससे बहुत ही अच्छा देखने में भी लगती है ये सब्जी और टेस्ट भी बड़ा अच्छा आता है, हल्का सा क्रंची सा आता है मुंह में। तो अब मैं ऐड करूँगी इसमें इमली का पल्प, जो पानी हमने भिगो कर रखा था। दोस्तों एक बार इस ग्रेवी को आप ज़रूर बनाकर देखें, बहुत ही रियली में अच्छी बनती है और बच्चों को भी ये बहुत पसंद आती है। तो ग्रेवी हमारी बॉयल हो रही है। अब हम इसमें डालेंगे mirchi जो हमने फ्राई करके रखी थी और ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हो।
और इसे लगभग हम 1 से 2 मिनट तक पकाएंगे, क्योंकि mirchi भी हमारी फ्राई थी और मसाला भी हमारा पहले से फ्राई हो चुका था। तो बस इसे हम 1 से 2 मिनट पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा mirchi ka salan बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो I hope दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है ये mirchi ka salan. तो एक बार मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी इस रेसिपी को आप ट्राई करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।